हलो एवरिवन स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम अकेडमी पर जहां पर आप सभी को NTA UGC NET से रिलेटेड सभी तरीके का इनफार्मिशन आपको मिलता रहता है तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं NTA की तरफ से आए हुए एक प्रेस रिलीज के उपर जिसमें इन्होंने नेशनल टेस्टिंग एजनसी से रिलेटेड जो एक्जामिनेशन होने हैं 2024-25 में उसके उपर इनफार्मिशन रिलीज किया हुआ है यह जो प्रेस रिलीज है वो NTA की तरफ से 14 सितंबर को रिलीज किया गया था जिसमें इन्होंने 2024-25 में होने वाले जितने भी एक्जामिनेशन हैं उसके बारे में एक लिश्ट शेयर किया हुआ है तो होसे यूटूब चैनल पर यह चीज बताई गई कि जो दिशमबर 2023 का एक्जामिनेशन है उसके बारे में नोडिफिकेशन रिलीज हो गया है तो ऐसा कुछ नहीं है यह जो नोडिफिकेशन है वो 2024-25 से रिलेटेड है अब सभी जानते हैं कि NTA जो है UGC NIT का एक्जाम स उसका होता है और दूसरा जो से रहता है वो दिसमबर में होता है 2023 में जो दिसमबर का एक्जामिनेशन है वो अभी नहीं कराया गया है उसका कोई भी नोडिफिकेशन रिलीज नहीं किया गया है लेकिन मैं आपको इसे वीडियो में ही बताऊंगा कि NTA की तरफ से जब यह रिलीज आया तो उसके बाद NTA के आफिसियल जो ट्विटर है उस पे भी एक नेशनल टेस्टिंग एजनसी की तरफ से ट्विट किया गया जिसी वज़ा से बहुत से स्टुडेंट जो है मिसगाइड हो गये उनको ऐसा लगा कि दोनों नोडिफिकेशन सेम एक्जामिनेशन के लिए आय हुए हैं तो ऐसा कुछ नहीं है तो चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं कि अखिर इस नोडिफिकेशन में कौन से एक्जाम के लिए इनफार्मेशन मेंसन किया गया है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसे नोडिफिकेशन में सबसे उपर ही यहाँ पर मे 24-25 following is the calendar for some measure examination to be conducted by the NTA तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी examination होने हैं उसके बारे में full information NTA ने mention किया हुआ है कि 2024-25 में कौन-कौन से exam होने हैं तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो examination होने हैं उसके नाम mention है examination का mode mention किया गया है और जो date of examination है वो भी mention कर दिया गया है तो यहाँ पर आप जब नीचे आएंगे तो आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा UGC NET session 1 session 1 यानि कि जो March में जिसका notification आता है जिसका form fill up होता है और June में जिसका exam कराया जाता है तो यहाँ पर session 1 से संबंधित notification mention किया गया है क्योंकि यह के NTA का calendar है जिसमें इन्होंने six examination के बारे में एक list जारी की हुई है जिसमें से UGC NET का भी नाम mention है जून दो हजार चौबिस में जिसका exam होना है इसका जो exam है computer base है और जिसका जो examination है वो दस जून से कीस जून के बीच में कराया जाएगा तो गाइस यह जो press release है वो वो दिसंबर 2023 से संबनित नहीं है यह press release 2024 के लिए आई होई है तो चलिए अब हम NTA के official जो twitter है उस पर जो tweet आया हुआ था NTA का वो भी देख लेते हैं तो गाइस यह twitter पर NTA का official twitter account है जिसमें जिसे मैंने screen start किया हुआ है तो आप देख सकते हैं कि यह जो account है April 2018 में बना हुआ है जिसमें 6 लाग से ज्यादा followers है NTA के यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस वक्त मैंने यह notification जिस वक्त मैंने इस tweet को screen start किया हुआ था उस वक्त इस tweet के release होने के 15 minute के बाद मैंने इस tweet को release किया हुआ था आप देख सकते हैं NTA की यहाँ पर जो side में आप लोग देख सकते हैं 15 minute का timing mention कर रहा है जिसमें NTA की तरफ से hashtag announcement UGC net December 2023 cycle will be conducted from 6 December से 22 December के बीच में conduct कराने के लिए इसमें tweet किया गया है लेकिन इस tweet के बाद अगर जब आप अभी इस tweet को धुड़ेंगे तो ये NTA के Twitter handle से delete कर दिया गया है सायद क्योंकि मुझे तो नहीं मिल रहा है दुबारा जब मैं दुबारा इसको देखने की कोसिस कर रहा था तो ये मुझे मिला नहीं तो सायद इसे delete कर दिया गया है लेकिन इसी दो notice के बीच में student जो है थोड़े से confused हो गया है क्योंकि कुछ लोग NTA के tutor account पर इस tweet को देखने के बाद उन्हें लगा कि exam date आ गया है जिसका notification NTA के official website पर mention किया गया है तो अभी NTA का जो December का जो exam होना है उसका notification आना बाकी है अभी इसी महीने के last में उम्मीद है कि NTA की तरफ से इसका notification release कर दिया जाएगा जिसमें release कर दिया जाएगा तो गाइस इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं कि नए वीडियो में नए information के साथ अब तक के लिए thank you so much